तस्वीरों में जो आप यह प्राचीन स्मारक देख रहे हैं, यह बारसूर नामक ऐतिहासिक स्थल, जो जगदलपुर से भोपालपट्टनम रोड पर स्थित गीदम से 18 किलोमीटर और जगदलपुर से 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर बत्तीसा मंदिर के नाम से महत्वपूर्ण मंदिर विद्यमान है, जिसमें बत्तीस स्तंभों पर आधारित बड़ा मंडप, जिसका संबंध दो मंदिरों से है। इसके गर्भगृह में द्वितल वाली वर्गाकार ऊँची काले पत्थर की बनी उपयुक्त जलाधारी पर शिवलिंग प्रतिष्ठापित है। मंडप में शिवलिंग की ओर मुख किए हुए नंदी बैठा हुआ है। नंदी की प्रतिमा बहुत सुंदर और सजीव है। इस मंदिर का मुख पूर्व दिशा की ओर है। बत्तीसा मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं बारहवीं शती ईस्वी में छिंदक नागवंशीय राजाओं के राजत्व काल में हुआ है। यह मंदिर दो गर्भगृह वाले प्राचीन जोड़ा मंदिरों का सुंदर नमूना है। ऐसे मंदिर अधिकांशतः महाराष्ट्र एवं आंध्र प्रदेश में मिले हैं। बारसूर स्थित मामा भांजा मंदिर, गणेश मंदिर और चंद्रादित्य मंदिर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा संरक्षित दर्शनीय स्मारक है। दक्षिण बस्तर की ऐतिहासिक नगरी बारसूर में स्थित प्राचीन बत्तीसा मंदिर न सिर्फ अपने बत्तीस खंभों की वजह से मशहूर है, बल्कि दोहरे गर्भगृह वाले इस अनूठे शिवालय की जलहरियाँ भी इसे और खास बनाती हैं। जलहरियाँ चारों दिशाओं में घुमाई जा सकती हैं, जिनका प्रयोग संभवतः अलग अलग पौराणिक मान्यताओं वाले अनुष्ठानों में किया जाता रहा है। यह भी कहा जाता है कि पूरे बस्तर संभाग में दो गर्भगृह वाला यह इकलौता शिवालय है। बत्तीस खंभों से बना बत्तीसा मंदिर भी अपने समीप आए पर्यटकों को आश्चर्य मिश्रित प्रसन्नता से सराबोर कर देता है। सैकड़ों टन भारी और विशाल पत्थरों से बने यह शिव मंदिर पर्यटकों को सोचने पर विवश कर देता है कि प्राचीन काल में किस विधि से इतने विशाल व कलात्मक मंदिर का निर्माण पत्थरों से किया गया होगा। नागर शैली में बनाया गया यह मंदिर प्राचीन स्थापत्य कला का अद्वितीय उदाहरण है। बता दें कि भव्य मंदिर को समय रहते राज्य शासन द्वारा अपने संरक्षण में लेकर जीर्णोद्धार किया गया। महाशिवरात्रि पर श्रद्धालुओं द्वारा सुबह से ही जलाभिषेक करने को लेकर श्रद्धालुओं की बड़ी कतार देखी गई। मंदिर की मान्यता यह भी है कि यहाँ स्थित नंदी के कान में प्रार्थना करने से मनौती पूरी होती है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भगवान शिव को समर्पित बारसूर स्थित बत्तीसा मंदिर के संबंध में अनुश्रुति के अनुसार लगभग 5000 साल पूर्व बारसूर के महाराज परम शिव भक्त बानासुर ने युगल गर्भगृह युक्त बत्तीसा मंदिर की स्थापना की थी। मंदिर के शिखर पर भगवान शिव द्वारा अपने भक्त बानासुर को प्रदत्त अक्षय ध्वज लहराया करता था। कालांतर में उपलब्ध अभिलेख अनुसार भी यह मंदिर लगभग 1000 साल प्राचीन माना गया है, जिसे बारसूर महाराज नागवंशी सोमेश्वर देव अर्धांगिनी महारानी गंग महादेवी द्वारा बनवाया गया उल्लेखित है।
देश के प्राचीनतम मंदिरों में शामिल बारसूर स्थित बत्तीसा मंदिर की ख्याति जैसे जैसे फैलती जा रही है, यहाँ आने वाले भक्तों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। सावन के महीने में भी प्रदेश भर से कांवड़ियों का दल अब प्राचीन शिवलिंग पर जल चढ़ाने बारसूर आने लगा है। बता दें कि मई 2022 की 23 तारीख को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने भेंट मुलाकात के दौरान बारसूर के बत्तीसा मंदिर पहुंचकर भगवान शिव की पूजा अर्चना की थी।